Hello everyone, welcome to our YouTube channel Akanksha GS Hub. आज मैं आप लोगों को 11 मई का करंट अफेयर कराऊंगी। 11 मई से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं उसको कराऊंगी और उससे जुड़े फैक्ट बताऊंगी। तो फिर शुरू करते हैं अपना आज का क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय आर्गेनिया दिवस कब मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय आर्गानिया दिवस मनाया गया 10 मई को। अब आप लोग सोच रहे होंगे आर्गानिया क्या? आर्गानिया एक आर्गन ट्री है। इसके पर्यावरण महत्व के बारे में जागरूक जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 10 मई को अंतर्राष्ट्रीय आर्गानिया दिवस मनाया जाता है। अब हम लोग मई के बारे में कुछ कुछ इम्पोर्टेंट डे देख लेते हैं। पहला है एक मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस मनाया जाता है और एक मई को गुजरात और महाराष्ट्र दिवस मनाया जाता है। दो मई को विश्व टूना दिवस मनाया जाता है और दो मई को ही विश्व अस्थमा दिवस मनाया जाता है। तीन मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। चार मई को कोयला खनिक दिवस मनाया जाता है। चार मई को अंतर्राष्ट्रीय अग्निशामक दिवस मनाया जाता है। पाँच मई को विश्व पुर्तगाली भाषा दिवस मनाया जाता है। पाँच मई को विश्व हाथ स्वच्छता दिवस मनाया जाता है। छः मई को इंटरनेशनल नो डाइट डे मनाया जाता है। सात मई को विश्व एथलेटिक्स दिवस मनाया जाता है। आठ मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। तो ये मई के बारे में कुछ इम्पोर्टेंट डे था। अब हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में फिंच रेटिंग ने 2023-24 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया? तो अनुमान लगाया है छः परसेंट। इसके पहले छः पॉइंट दो परसेंट लगाया था, लेकिन अभी छः परसेंट अनुमान रहने लगाया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में तीसरी जी ट्वेंटी विकास कार्य समूह की बैठक कहाँ शुरू हुई? तो हाल ही में तीसरी जी ट्वेंटी विकास कार्य समूह की बैठक गोवा में शुरू हुई। अब गोवा गोवा की राजधानी पणजी है और यहाँ के प्रेजेंट टाइम पे चीफ मिनिस्टर हैं प्रमोद सावंत और यहाँ के गवर्नर है बी एस श्रीधरन पिल्लई। अब हम लोग देखते हैं गोवा की स्थापना। गोवा की स्थापना तीस मई को हुई थी, लेकिन गोवा स्थापना दिवस तीस मई को मनाया जाता है, लेकिन गोवा का मुक्त दिवस मनाया जाता है उन्नीस दिसंबर को। गोवा मुक्त हुआ था उन्नीस दिसंबर को। गो, गोवा उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ में पुर्तगाल से मुक्त हुआ था, इसलिए हर साल उन्नीस दिसंबर को गो, गोवा मुक्त दिवस मनाया जाता है। अब हम लोग गोवा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट देखते हैं। केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने गोवा में आर्द्र भूमि बचाओ अभियान शुरू किया है। गोवा सरकार ने the vision for all school eye health कार्यक्रम शुरू किया है। भारत के दूसरे सबसे लंबे केबल स्थित आठ लेन जुआरी ब्रिज का उद्घाटन गोवा में हुआ है। नवी विश्व आयुर्वेदिक कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो 2022 का उद्घाटन गोवा में हुआ है। तिरपनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव गोवा में हुआ है।
अब हम लोग कुछ अगला क्वेश्चन देखते हैं, वो गोवा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट था, आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में संस्कृत मंत्रालय और माई गवर्नमेंट ने किस किस नाम से एक सिंगिंग टैलेंट हंट लॉन्च किया है? तो ये किया है युवा प्रतिभा के नाम से। इस युवा प्रतिभा एक सिंगिंग टैलेंटेड हंट है। देश भर के लोग इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। इसमें जो विनर होगा उसे एक लाख पचास हज़ार दिया जाएगा, जो सेकंड होगा उसको एक लाख दिया जाएगा और जो थर्ड होगा उसको पचास हज़ार दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने पीटरबर्ग क्लाइमेट डायलॉग की मेजबानी की है? तो पीटरबर्ग क्लाइमेट डायलॉग की मेजबानी जर्मनी ने की है। अब जर्मनी जर्मनी की कैपिटल है बर्लिन और यहाँ की करेंसी है यूरो। अब हम जर्मनी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट देख लेते हैं। एंजेला मर्केल मर्केल को जर्मनी का सर्वोच्च सम्मान मिला है। जर्मनी अपने अंतिम शेष तीन परमाणु संयंत्रों को बंद करेगा। सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन रहने वाले शहरों की लिस्ट में बर्लिन शीर्ष पर रहा है। यूनेस्को शांति पुरस्कार से एंजेला मर्केल को सम्मानित किया गया है। ये जर्मनी की पूर्व चांसलर थी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने समर्पित बुनियादी ढांचा विकास निगम की स्थापना की है? तो इसका राइट आंसर है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र ने समर्पित बुनियादी ढांचा विकास निगम की शुरुआत की है। अब महाराष्ट्र तो महाराष्ट्र की कैपिटल है मुंबई और यहाँ के प्रेजेंट टाइम पे चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे और यहाँ के गवर्नर है रमेश बैस। अब हम महाराष्ट्र के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट देखते हैं। महाराष्ट्र में सलोखा योजना लागू की गई है। महाराष्ट्र सरकार ने विकलांग कर्मचारियों के लिए चार परसेंट आरक्षण की घोषणा की है। सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन वाले शहरों की लिस्ट में मुंबई उन्नीसवें स्थान पर रहा है। सरकार ने लातूर में स्टैचू ऑफ नॉलेज की स्थापना को मंजूरी दी है। ये महाराष्ट्र के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट था, आप लोग इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बैडमिंटन एशिया ने किसे तकनीकी अधिकारी समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो बैडमिंटन एशिया ने तकनीकी अधिकारी समिति का अध्यक्ष उमर रशीद को नियुक्त किया है। इसका राइट आंसर है उमर रशीद। अब हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट देखते हैं। मैरिको ने सौगात गुप्ता को एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया है। एमसीसी का अगला अध्यक्ष मार्क निकोलस को चुना गया है। एक्सचेंजर इंडिया के country managing director Ajay Vij बने हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा का प्रबंधक निदेशक देवदत्त चंद्र को नियुक्त किया गया है। सत्रहवें कमांडर इन चीफ के रूप में साजू बालकृष्णन ने पदभार संभाला है। ये इंपॉर्टेंट था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में सिक्सटी परसेंट वैश्विक मातृ मातृ मृत्यु वाले दस देशों की सूची में कौन शीर्ष पर रहा है? तो इसमें शीर्ष पर अपना भारत रहा है। इसका राइट आंसर है भारत। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट देखते हैं भारत के बारे में।
आईसीसी पुरुष टेस्ट टीम रैंकिंग में number one test team Bharat की टीम बनी है। यूरोप में रिफाइंड ईंधन का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता भारत बना है। भारत वित्तीय ढांचे में सुधार पर राष्ट्रमंडल समूह की अध्यक्षता करेगा। डीजीसीए की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में सबसे ज़्यादा महिला पायलट भारत में है। एरिक गारसेट्टी भारत में अमेरिकी एम्बेसडर नियुक्त हुए हैं। अभ्यास ला परोस के तीसरे संस्करण का आयोजन भारत के द्वारा किया गया है। ये भारत के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय ने learning management information system Saksham launch किया है? तो learning management information system Saksham launch किया है स्वास्थ्य मंत्रालय ने। इसको स्वास्थ्य मंत्रालय ने लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश को एक बिलियन डॉलर की क्रेडिट लाइन प्रदान की है? तो श्रीलंका को। भारत ने श्रीलंका को एक बिलियन डॉलर की क्रेडिट लाइन प्रदान की है। इसका राइट आंसर है श्रीलंका। अब श्रीलंका तो श्रीलंका की राजधानी है कोलंबो और श्री जयवर्धनेपुरम। कॉमर्शियल राजधानी है कोलंबो और एडमिनिस्ट्रेटिव राजधानी है श्री जयवर्धनेपुरम। श्रीलंका की करेंसी है रूपी और यहाँ के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर है दिनेश गुणवर्धने और यहाँ के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट है रनिल विक्रमसिंघे। अब हम श्रीलंका के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट देख लेते हैं। श्रीलंका के बैंक ने एक भारतीय रुपया नामित नोस्ट्रो खाता खोला है। दिवंगत सीडीएस बिपिन रावत के सम्मान में श्रीलंका के श्री मुक्तिनाथ मंदिर में घंटी लगाई गई है। भारत ने आर्थिक सहायता योजना के अंतर्गत श्रीलंका को 50 बसें प्रदान की है। 2024 में अंडर 19 वर्ल्ड कप की मेजबानी श्रीलंका करेगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने इंदिरा गांधी महिला सम्मान निधि लॉन्च किया है? तो इंदिरा गांधी महिला महिला सम्मान निधि लॉन्च किया है हिमाचल प्रदेश ने। इसका राइट आंसर है हिमाचल प्रदेश। अब हम लोग हिमाचल प्रदेश देखते हैं। हिमाचल प्रदेश की राजधानी है, कैपिटल जो है शिमला है और यहाँ के प्रेजेंट टाइम पे सीएम है सुखविंदर सिंह सुक्खू और यहाँ के गवर्नर है शिव प्रताप शुक्ला। अब ये इंदिरा गांधी महिला सम्मान निधि है क्या? ये हिमाचल प्रदेश की स्पीति घाटी में लॉन्च हुआ है। इसमें जो भी 18 से 60 साल की उम्र की महिलाएँ हैं, सभी महिलाओं को लाभ मिलेगा। हर महीने पंद्रह सौ रुपये वित्तीय सहायता के रूप में मिलेगा, जिससे वो अपना जरूर मतलब कि खर्चा पूरा कर सकती है, अपने निजी खर्चे देख सकती हैं। अब हिमाचल प्रदेश, तो हिमाचल प्रदेश के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट और देखते हैं। हिमाचल प्रदेश सरकार ने डेयरी किसानों के समर्थन के लिए संजीवनी परियोजना शुरू की है। हिमाचल प्रदेश की कांगड़ा चाय को यूरोपीय जीआई टैग मिला है। ऑर्गेनाइज्ड लिकोरिस, जिसको मुलेठी कहती हैं, खेती करने वाला भारत का पहला राज्य हिमाचल प्रदेश बना है। न्यायमूर्ति शबीना को हिमाचल प्रदेश के हाई कोर्ट का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। ये हिमाचल प्रदेश के बारे में इंपॉर्टेंट था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में Laureus sportsman of the year 2023 award किसने जीता है? तो लियोनेल मेसी ने जीता है, इसको मेसी ने जीता है। अब हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट देख लेते हैं अवार्ड। लंदन में मीरा सयाल को बाफ्टा फेलोशिप मिलने जा रहा है। मारिया स्टेपानोवा ने ली जिपिंग पुरस्कार 2023 जीता है। दलाई लामा को चौंसठ साल बाद व्यक्तिगत रूप से रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला है। विद्या बालन को लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड मिला है। वीरता पुरस्कार पाने वाली पहली महिला आईएएस अधिकारी दीपिका मिश्रा बनी है। उत्सा पटनायक को मैलकम आदिशेषिया पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया। विद्या बालन को लता दीनानाथ पुरस्कार तीसरे नंबर पे मिला है। पहले नंबर पे प्रधानमंत्री मोदी को मिला था लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड और दूसरे नंबर पे आशा भोसले को मिला था और अब विद्या बालन को मिला है लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की सुप्रीम कोर्ट ने समलैंगिकता को अपराधी की श्रेणी से मुक्त किया है? तो इसका राइट आंसर है श्रीलंका। श्रीलंका को समलैंगिकता की अपराधी से मुक्त कर दिया है श्रीलंका ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने राज्य रोबोटिक फ्रेमवर्क लॉन्च किया है? तो ये किया है तेलंगाना गवर्नमेंट ने। इसका राइट आंसर है तेलंगाना। तेलंगाना, अब तेलंगाना की राजधानी है हैदराबाद और यहाँ के प्रेजेंट टाइम पे चीफ मिनिस्टर हैं के चंद्रशेखर राव। अब हम लोग तेलंगाना के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट देखते हैं। एनएचएआई ने नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व के प्रवेश मार्गों पर फास्टैग आधारित भुगतान प्रणाली लागू की है। भारत में सबसे ऊंची अंबेडकर जी की प्रतिमा का अनावरण तेलंगाना में किया गया है। तेलंगाना सरकार ने लेक डेवलपमेंट प्रोग्राम जारी की, जारी किया है। तेलंगाना में क्षमता कुंभ शुरू हुआ है। तो ये तेलंगाना के बारे में इम्पोर्टेंट था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक पर 1.73 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो आरबीआई ने एचएसबीएस बैंक पर 1.73 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। आरबीआई के नियम के उल्लंघन करने पर इस, इसके ऊपर जुर्माना लगाया गया। अब आरबीआई आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल को 1935 में होती है और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। इसके प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर है शक्तिकांत दास। इस प्रकार एवरीवन आज का करंट अफेयर समाप्त होता है। जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था मैंने आपको कराया है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो आप लोग चैनल को शेयर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you everyone.